Failure is a success if we learn from it. तो कई बार असफलताएं भी आपको ऐसे सबक दे जाती हैं जिनसे कि आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, और अगर आप अपनी असफलता से कुछ सीखते हैं तो वो आपकी असफलता नहीं है, वो भी एक सक्सेस का ही पार्ट है। तो इसी थॉट के साथ स्वागत है आप सभी का online study academy में। आज डेट है 2 सितंबर 2020 और आज के जो भी important current affairs है वो सब देखेंगे हम इस वीडियो में, और लास्ट में देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स और साथ में क्विज भी है, तो मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे कल के वीडियो के कुछ रिवीजन से। रूस और भारत पहले FIDE online शतरंज ओलंपियाड 2020 के संयुक्त विजेता बने। लुइस हैमिल्टन ने बेल्जियम जीपी 2020 जीती। 30 अगस्त को लघु उद्योग दिवस 2020 मनाया गया। अंडमान और निकोबार द्वीप में उच्च गति 4G सेवाओं को लॉन्च करने वाला एयरटेल पहला नेटवर्क ऑपरेटर बना। हाल ही में इशिका चौधरी को एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। गुजरात सरकार ने भारत में पहली समुद्री विमान सेवा शुरू करने की घोषणा की है। पीयूष गोयल जी ने सत्रहवें आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों के परामर्श में भाग लिया। किरेन रिजिजू जी ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के पुरस्कार राशि में वृद्धि की घोषणा की। चीन ने पाकिस्तान नौसेना के लिए उन्नत 054 वर्ग का युद्धपोत लॉन्च किया है। केरल में ओणम त्यौहार मनाया गया। भारत ने रूस में आयोजित किए जाने वाले कावकाज अभ्यास 2020 से अपना नाम वापस ले लिया। एथलेटिक्स कोच पुरुषोत्तम राय का उन्यासी साल की उम्र में निधन हो गया। भारत का इक्यावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 20 से 28 नवंबर तक गोवा में आयोजित किया जाएगा। तो आइए मूव करते हैं अब आज के क्वेश्चंस की तरफ। तो आज का पहला क्वेश्चन है, who has been appointed as India's next ambassador to the Federated State of Micronesia and the Republic of Palau. Federated State of Micronesia और पलाऊ गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में शंभू एस कुमारन जी को फेडरेटेड स्टेट ऑफ माइक्रोनेशिया और रिपब्लिक ऑफ पलाऊ दोनों ही देशों में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। उसके अलावा जो रवीश कुमार हैं, तो रवीश कुमार को अभी कुछ ही दिनों पहले फिनलैंड में भारत के एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया था। और जो रुद्रेंद्र टंडन जी हैं, रुद्रेंद्र टंडन जी को अफगानिस्तान में भारत के एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया था। उसके बाद जो मनीष प्रभात जी हैं, मनीष प्रभात जी को उज्बेकिस्तान में भारत के एम्बेसडर के तौर पे नियुक्त किया गया था। और शंभू एस कुमारन जी अभी प्रेजेंट में रिपब्लिक ऑफ फिलीपींस में भारत के एम्बेसडर के तौर पे नियुक्त हैं। और इसके पहले एस कुमारन जी मोरक्को के किंगडम ऑफ मोरक्को में भी भारत के एम्बेसडर के तौर पे काम कर चुके हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been named as the prime minister of Lebanon? Lebanon के प्रधानमंत्री के रूप में किसे नामित किया गया है? तो अभी हाल ही में मुस्तफ़ा अदीब को नामित किया गया है लेबनान के प्रधानमंत्री के रूप में। तो अभी आपको पता ही होगा कि कुछ ही दिन पहले जो लेबनान की राजधानी है बेरूत, तो बेरूत में विस्फोट हुआ था और उस विस्फोट के बाद जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर थे हसन दियाब और उनके पूरे मंत्रिमंडल ने इस्तीफ़ा दे दिया था। तो तब से प्राइम मिनिस्टर का पद खाली था। तो अभी हाल ही में मुस्तफ़ा अदीब को नामित किया गया है प्राइम मिनिस्टर के पद के लिए। उसके अलावा जो केथ रोली हैं, केथ रोली को अभी हाल ही में त्रिनिदाद एंड टोबैगो के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। उसके बाद जो मोहम्मद औलद बिलाल हैं, इन्हें अभी हाल ही में मॉरिटेनिया के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। और जो महिंदा राजापक्षा हैं, महिंदा राजापक्षा अभी हाल ही में श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर यानी कि प्रधानमंत्री बने हैं। और मुस्तफ़ा अदीब अभी फ़िलहाल में जर्मनी में लेबनान के एम्बेसडर के तौर पे नियुक्त हैं। ओके, तो लेबनान की कैपिटल है बेरूत, करेंसी है लेबनीज़ पाउंड और प्राइम मिनिस्टर के लिए अभी नामित हुए हैं मुस्तफ़ा अदीब और जिन्होंने रिज़ाइन दिया था यानी पूर्व प्रधानमंत्री थे हसन दियाब और प्रेसिडेंट हैं यहाँ के मिशेल आउन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country has developed world's largest solar tree? किस देश ने विश्व का सबसे बड़ा सौर पेड़ विकसित किया है? तो अभी हाल ही में भारत में विकसित किया गया है विश्व का सबसे बड़ा सौर पेड़ यानी कि Solar tree. तो अभी हाल ही में C S I R C M E R I ने विकसित किया है विश्व के सबसे बड़े सोलर प्लांट को और इसे विकसित किया गया है जो वेस्ट बंगाल में दुर्गापुर है। तो दुर्गापुर में जो C S I R C M E R I का जो रेसिडेंशियल कॉलोनी है वहाँ पे इसे इंस्टॉल किया गया है। और इसकी जो कैपेसिटी है, इसकी कैपेसिटी है बारह हज़ार से चौदह हज़ार यूनिट क्लीन एनर्जी जनरेट करने की, यानी एनुअली ये बारह हज़ार से चौदह हज़ार यूनिट जनरेट कर सकता है क्लीन एनर्जी। और ये Solar tree में जो सोलर पैनल हैं तो इस डिज़ाइन पे लगाए जाते हैं एक ट्री के शेप में, जैसे जिस शेप में ट्री होता है और उसकी लीव्स होती हैं चारों तरफ फैली होती हैं, तो उसी शेप में इस Solar tree को डिज़ाइन किया जाता है ताकि जो सूरज की रोशनी है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो फोटोवोल्टिक पैनल है वहाँ पे पड़ सके। और जब ज़्यादा से ज़्यादा सूरज की रोशनी पड़ेगी फोटोवोल्टिक पैनल पे तो ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी या पावर जनरेट होगी। तो इस Solar tree में लगभग 35 सोलर फोटोवोल्टिक पैनल लगाए गए हैं और हर एक की कैपेसिटी है 330 वाट पावर की। और इस Solar tree का जो कॉस्ट है ये है लगभग साढ़े सात लाख रुपए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which Indian airport has won C I I G B C national energy leader award? किस भारतीय हवाई अड्डे ने C I I G B C राष्ट्रीय ऊर्जा लीडर पुरस्कार जीता है? तो अभी हाल ही में हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने जीता है C I I G B C national energy leader award. तो हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का जो नाम है वो है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट और इसी ने अभी 21वें national award for excellence and energy management में जीता है नेशनल एनर्जी लीडर का और एक्सीलेंट एनर्जी एफिशिएंट यूनिट का अवार्ड। और इस अवार्ड को ऑर्गेनाइज कराया गया था सी आई आई और गोदरेज ग्रीन बिजनेस सेंटर के द्वारा। सी आई आई है कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री। जो सी आई आई के प्रेसिडेंट हैं फ़िलहाल में वो है मिस्टर उदय कोटक जी और जो नामित हैं प्रेसिडेंट यानी अगले आने वाले हैं वो हैं टी वी नारेंद्रन जी और सी आई आई का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the name of remote controlled medical trolley developed by Indian Railways? भारतीय रेलवे द्वारा विकसित रिमोट नियंत्रित मेडिकल ट्रॉली का नाम क्या है? तो अभी हाल ही में इंडियन रेलवेज़ ने एक मेडिकल ट्रॉली डेवलप की है और उसका नाम दिया गया है मेडबॉट। ओके, मेडबॉट नाम दिया गया है और उसका एक और नाम भी है जीवक। ओके, ये भी याद रखिएगा, मेडबॉट या फिर जीवक। और ये मेडबॉट या जीवक एक तरह का रिमोट कंट्रोल मेडिकल ट्रॉली है जिसका यूज़ किया जाएगा जो भी कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स हैं हॉस्पिटल में उन तक दवाइयाँ पहुँचाने में या फूड या भी कुछ भी ज़रूरी सामान पहुँचाने में। तो इस ट्रॉली के थ्रू ही वो सामान पेशेंट तक पहुँचाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which industry has acquired the Future Group for rupees twenty four thousand seven hundred and thirteen crore? किस कंपनी ने चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए में फ्यूचर ग्रुप का अधिग्रहण किया है? तो अभी हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड ने चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए में फ्यूचर ग्रुप का अधिग्रहण किया है। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड की ही एक सब्सिडरी है the Reliance Retail Ventures Limited R R V L. तो आर आर वी एल ने फ्यूचर ग्रुप बिजनेस के होलसेल लॉजिस्टिक और वेयर हाउसिंग बिजनेस को एक्वायर कर लिया है और जो अमाउंट दिया गया है वो है चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए। और इसका एक्वायर किया गया है यानी अधिग्रहण किया गया है ताकि जो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड है उसका रिटेल बिजनेस को और बढ़ाया जा सके। उसके अलावा जो उसका ई कॉमर्स कैपेसिटी है उसको भी बढ़ाया जा सके ताकि अमेज़न और फ्लिपकार्ट जैसे बड़ी कंपनियों को ये टक्कर दे सके। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के सीईओ हैं मुकेश अंबानी और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। और फ्यूचर ग्रुप बिजनेस की बात करें तो यहाँ के फाउंडर और सीईओ हैं किशोर बियानी और इसका हेडक्वार्टर भी है मुंबई महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which month will be celebrated as Poshan Maah according to the announcement made by PM Narendra Modi? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा की गई घोषणा के अनुसार पोषण माह के रूप में कौन सा महीना मनाया जाएगा? तभी हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो उनका मंथली प्रोग्राम है मन की बात, ओके, मन की बात, तो मन की बात में उन्होंने अनाउंसमेंट किया कि जो सितंबर का महीना है, सितंबर को महीने को मनाया जाएगा अब पोषण माह के रूप में। तो ये जो मन की बात है इस बार का, आपको पता है इसका ब्रॉडकास्ट होता है रेडियो में, यानी एक तरह का ये मंथली रेडियो ब्रॉडकास्ट प्रोग्राम है जो कि हर महीने रेडियो पे ब्रॉडकास्ट होता है। और 30 अगस्त 2020 को हुआ लेटेस्ट एडिशन इसका। और 30 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अनाउंस किया कि जो सितंबर है 2020 का, उसे पोषण माह या न्यूट्रिशन मंथ के तौर पे मनाया जाएगा। और इस मंथ में जो इंडियन की पीपल हैं, भारत की जनता है, उनको एजुकेट किया जाएगा, उनके बीच अवेयरनेस फैलाया जाएगा सबके बीच में कि जो न्यूट्रिशन है, ऑप्टिमम न्यूट्रिशन, तो उसकी क्या इंपॉर्टेंस है लाइफ में। और ये जो न्यूट्रिशन मंथ है ये 2018 के सितंबर में भी मनाया गया था और 2019 के सितंबर में भी मनाया गया था। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उत्तर प्रदेश के झांसी में Rani Lakshmibai central agricultural university के एडमिनिस्ट्रेशन बिल्डिंग का भी इनॉग्रेशन किया है और ये इनॉग्रेशन किया गया है वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year Pranab Mukherjee was awarded Bharat Ratna. Pranab Mukherjee को किस वर्ष में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो आपको पता ही है कि अभी हाल ही में भारत के तेरहवें राष्ट्रपति Pranab mukherjee जी का चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। इसलिए ये क्वेश्चन मैंने यहाँ पे ऐड किया है क्योंकि उनसे रिलेटेड फैक्ट्स पूछे जाएंगे एग्जाम में। तो Pranab mukherjee जी को जो भारत रत्न का अवार्ड है ये दिया गया था 2019 में, ओके। और इन्हें भारत रत्न का अवार्ड दिया था रामनाथ कोविंद जी ने, जो कि अभी प्रेजेंट में भारत के प्रेसिडेंट हैं। तो जैसा कि मैंने बताया, Pranab mukherjee जी भारत के तेरहवें प्रेसिडेंट थे और इनका कार्यकाल था 2012 से 2017 तक। उसके पहले 2009 से 2012 तक ये थे भारत के फाइनेंस मिनिस्टर और उसके पहले 2006 से 2009 तक ये रहे भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर और उसके भी पहले 2004 से 2006 तक ये रहे भारत के डिफेंस मिनिस्टर और 2019 में इन्हें दिया गया भारत रत्न। इसके अलावा 2008 में इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the sixth international military technical forum army 2020 was held in which country. छठवां अंतर्राष्ट्रीय सैन्य तकनीकी मंच सेना 2020 किस देश में आयोजित किया गया? तो अभी हाल ही में Russia में ऑर्गेनाइज किया गया था sixth international military technical forum army 2020 और ये चला था 23 अगस्त से 29 अगस्त तक। और इस आर्मी 2020 नाम के मिलिट्री टेक्निकल फोरम को ऑर्गेनाइज कराया गया था, जो Russia की कैपिटल है मॉस्को। मॉस्को के पास में ही है पैट्रियट पार्क। के पैट्रियट पार्क में इस फोरम का ऑर्गेनाइज किया गया था और इसको ऑर्गेनाइज किया गया था रशियन डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा और इसको ऑपरेट किया गया था international congress and exhibitions limited के द्वारा।
और इस फोरम के दौरान एक इंडियन पवेलियन का भी इनाग्रेशन किया गया है, जो भारत के डिफेंस प्रोडक्शन के सेक्रेटरी हैं राजकुमार जी और उनके साथ ही जो Russia में भारत के एम्बेसडर हैं डी वाला वेंकटेश वर्मा जी के द्वारा। और Russia की बात करें तो कैपिटल है मॉस्को, करेंसी है रशियन रूबल और प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has flagged off the first ever Roro train service between Bengaluru and Solapur. Bengaluru और सोलापुर के बीच पहली Roro train सेवा को किसने हरी झंडी दिखाई? तो यहाँ ऑप्शन में कुछ गलतियाँ हैं। तो बिहारी में कर्नाटका के बेंगलुरु से महाराष्ट्र के सोलापुर के लिए सबसे पहली Roro train सर्विस शुरू की गई है और इसको हरी झंडी दिखाई है जो कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर हैं बी एस येदियुरप्पा जी ने। ओके, ऑप्शन में थोड़ा मिस्टेक हो गया था, चीफ मिनिस्टर्स के नाम लिखने की बजाय मैंने स्टेट्स के ही नाम लिख दिए। इसका राइट आंसर है chief minister of Karnataka B S Yediyurappa. तो जो Roro train सर्विस है, रोरो का मतलब है roll on roll off. Okay, Roro का फुल फॉर्म है roll on roll off train और ये एक तरह की ट्रेन है जिसके ऊपर ट्रक्स को रख के ले जाया जाता है एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे। इससे होता क्या है कि जो एक्सीडेंट है उनको रिड्यूस किया जा सकता है। उसके अलावा ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी है। तो जो गुड्स होते हैं, जो भी सामान एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाना है तो सबसे पहले वो ट्रक में या किसी और व्हीकल्स में लोड कर दिए जाते हैं और उसके बाद ट्रक को या किसी अदर व्हीकल्स को ही Roro train में लोड कर दिया जाता है। फिर वो एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पे जाते हैं ट्रेन से ही और उसके बाद वहाँ से फिर जो ट्रक है वो ट्रेन से निकल के अलग-अलग डेस्टिनेशन पे अपने जाते हैं सामान को लेके। तो इससे काफ़ी कम खर्चे में और काफ़ी कम समय में काफ़ी सारे ट्रक एक साथ ही एक ट्रेन पे भेजे जा सकते हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे। और ये सबसे पहली सर्विस है जो कि बेंगलुरु से सोलापुर के लिए शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been reappointed as the director of General Corporation of India. General Corporation of India के निदेशक के रूप में फिर से किसे नियुक्त किया गया है? तभी हाल ही में अतनु कुमार दास जी को फिर से नियुक्त किया गया है जनरल कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के डायरेक्टर के रूप में। इसके अलावा बात करें तो जो सोमा मंडल हैं, इन्हें अभी हाल ही में सेल के चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है और ये सेल की यानी steel authority of India limited की पहली महिला अध्यक्ष हैं। उसके बाद जो जीपी गर्ग हैं, जीपी गर्ग को अभी हाल ही में सेबी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यानी ईडी के तौर पर नियुक्त किया गया है। और जो अश्विनी भाटिया हैं, अश्विनी भाटिया को अभी हाल ही में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के मैनेजिंग डायरेक्टर यानी एमडी के रूप में नियुक्त किया गया है। तो मूव करते हैं आज के वन लाइनर्स की तरफ। सबसे पहले है World Bank has suspended the publication of ease of doing business report. तो वर्ल्ड बैंक ने इस साल की जो ease of doing business report है उस पर भी रोक लगा दी है, यानी उसके प्रकाशन को भी सस्पेंड कर दिया है।
नेक्स्ट है China has built a missile site at Kailash Mansarovar. चीन ने कैलाश मानसरोवर में एक मिसाइल साइट बनाई है। नेक्स्ट है India's first female cardiologist and Padma awardee doctor S Padmavati passed away at 103। Bharat की पहली महिला हृदय रोग विशेषज्ञ और पद्म पुरस्कार से सम्मानित डॉक्टर एस पद्मावती का 103 वर्ष की आयु में निधन हो गया। और लास्ट है CBDT chairman Pramod Chandra Modi tenure extended by six months up to February 2021। तो जो सीबीडीटी के अध्यक्ष हैं प्रमोद चंद्र मोदी जी, उनका कार्यकाल छः महीने और बढ़ा दिया गया है और अब इनका कार्यकाल बढ़ के हो गया है फरवरी 2021 तक। तो अब समय आज के क्विज़ का। आज के क्विज़ का क्वेश्चन है which state has top the export preparedness index 2020 in the overall category. किस राज्य ने निर्यात तैयारी सूचकांक 2020 के समग्र श्रेणी में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो मेक श्योर इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दे कमेंट बॉक्स में। आइए देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन। कल के वीडियो में क्वेश्चन था who has become the first pacer to scalp 600 wickets in test cricket. Test cricket में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज कौन बने हैं? तो अभी हाल ही में जेम्स एंडरसन बने हैं टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज। ओके, और जेम्स एंडरसन खेलते हैं इंग्लैंड की तरफ से। और विकेट से ही रिलेटेड एक और क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में वेस्ट इंडीज़ के Dwayne Bravo, okay, Dwayne Bravo T twenty cricket में 500 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज बने हैं। ओके, इंटरनेशनल की बात नहीं हो रही है, जितने भी तरह की टी ट्वेंटी लीग्स होती हैं और इंटरनेशनल मैचेस होते हैं तो सारे टी ट्वेंटी मैचेस को मिला के इन्होंने 500 विकेट लिए हैं। तो जिन्होंने भी इसका राइट आंसर दिया उनको मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशंस। बस इसी तरह मेहनत करते रहिए और राइट आंसर देते रहिए। तो आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी है तो मेक श्योर वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको आज के वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM channel की लिंक दे दी है, आप हमारे TELEGRAM channel पर जाके आज का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। उसके साथ ही आप FACEBOOK में मुझे फॉलो कर सकते हैं online studyacademy 20 पे, और आप INSTAGRAM में मुझे फॉलो कर सकते हैं online dot study dot academy search करके। तो मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो में कुछ नए current affairs के साथ, और साथ में देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स और क्विज तो होगा ही। तो मेक श्योर कल भी आप हमारे साथ इसी टाइम पे जुड़े। तब तक के लिए take care and thank you guys.